So guys welcome back and sorry, ये जो है हमारा आज का है, यानी कि सिक्स्थ ऑफ दिसंबर। तो हम लोग आज 80 क्वेश्चंस कवर कर लेंगे, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस उसके लिए पहले तो। एंड लेट्स स्टार्ट। तो मेरा नाम vivek thakur है, बिलासपुर का रहने वाला हूँ। I am from I Raipur. I am currently working in software company in Chennai. So ये जो सीरीज़ है इसमें हम जनवरी के पहले चाह रहे हैं कि तीस, तीन सौ क्वेश्चंस कवर कर लें, ठीक है। अभी हम छः तारीख तक अस्सी क्वेश्चन कवर कर चुके हैं, तो मेरे को लगता है पाँच सौ कर दूंगा मैं, <laughs> ठीक है। हम लोग पाँच सौ क्वेश्चन कवर कर लेंगे, ताकि आर आई और पटवारी में तो फिर फोड़ देना है सबको आप लोग को, है ना। और हज़ार हम प्री के पहले कर लेंगे। और ये क्या क्वेश्चन है, ये है स्टैटिक डेटा। स्टैटिक डेटा मतलब क्या होता है कि जो डेटा कभी चेंज नहीं होगा, है कि नहीं। मतलब इवन अगर हम लोग यहाँ पे कोई गलत आंसर पढ़ रहे हैं तो किसी ना किसी भाई बंधु को सही आंसर मालूम रहेगा, तो आपको उस क्वेश्चन का भी सही आंसर मालूम हो गया। अब ये जो डेटाज हैं, ये डेटा ये कभी चेंज नहीं होगा। बस वो तीन जो आ, मैं देख रहा हूँ वो बजट के क्वेश्चंस आते हैं, पुरस्कार के क्वेश्चंस आते हैं, वो भी रहते हैं। तो ऐसे हम याद करेंगे, इससे हम इतने जल्दी मेमोराइज करेंगे ना आंसर को, वो मैं बताता हूँ आपको कैसे करेंगे। आप प्लीज़ इसे शेयर कीजिए, व्हाट्सअप, यूट्यूब, जिसमें शेयर करना है कर दीजिए। And please like subscribe channel, and please subscribe करिए चैनल को, because that's where I will get how many students मैं कि, किनको वो कर रहा हूँ, मतलब किनको मैं पिन पॉइंट कर रहा हूँ, कौन मेरा वीडियोस देख रहे हैं। तो अभी मेरे पास सात चार सौ सब्सक्राइबर्स हैं, मुझे दो वीक के अंदर हज़ार बढ़ाने हैं, because there is a there are many channels, but मेरा जो तरीका है थोड़ा डिफरेंट है, तो यार थोड़ा सा यूज़ कर लो मेरा नॉलेज को अगर पसंद आ रहा है तो। And this will be in Hindi as you know. So पहले आते हैं हम छत्तीसगढ़ राज्य के खिलाड़ी और खेल सुमेलित कीजिए, ठीक है। तो सोनिया छत्री तलवारबाजी, Anju Lakra basketball, Ningraj Reddy softball, Sheila Dewangan netball. ये क्वेश्चन मैं दोबारा इसका लाया है बिकॉज कल से आपको वो क्वेश्चन आज याद होना चाहिए, ठीक है, कौन सा कौन सा है। तो प्लीज़ अपने मेमोराइज कीजिए, बिकॉज इसका क्वेश्चन कल आया हुआ था, मैंने सिर्फ रिवीजन के लिए लाया पहला क्वेश्चन आज। तो प्लीज़ रिवाइज कीजिए कि ये कौन सा क्वेश्चन है, ये किसका आंसर क्या होगा। लिख दिया आंसर आप लोगों ने? नहीं लिखा तो कम से कम ट्राई तो कर लीजिए। मतलब जैसे मैं बोलता हूँ ना, कोई दो ही पता है आपको तो बाकी दो निकालना आसान है। तो आंसर है फोर थ्री टू वन, मतलब जो सोनिया छत्री हैं वो नेटबॉल की प्लेयर हैं, अंजू लकरा जो हैं वो हमारे बास्केटबॉल की प्लेयर हैं, निंगराज रेड्डी जो हैं वो हमारे सॉफ्टबॉल के प्लेयर हैं, और शीला देवांगन जो है हमारी तलवारबाजी की प्लेयर है, ठीक है। एक बार अच्छे से फिर से याद कर लीजिए आप।
अब आते हैं हम छत्तीसगढ़ में निम्न नदी को लंबाई के अनुसार अवरोही क्रम में जमाइए। मंद, मांड रिवर, अरपा रिवर, मनियारी रिवर और इंद्रावती रिवर। और ये भी मेरा क्वेश्चन है आपके लिए, बिकॉज आपको पता है सबका लेंथ, ठीक है। तो आप मुझे सबके लेंथ बताइए पहले तो, और फिर इसका आंसर बताइए, बिकॉज पहला तो पता है कि इंद्रावती होगा, है कि नहीं, सबको पता है टू सिक्सटी किलोमीटर का लेंथ है। बाकी बताइए आप तो, ठीक है ना। तो ये आप बता सकते हैं मेरे को आराम से कि अरपा पता है सौ पे है, ये शायद एक सौ चौंतीस है, ये शायद एक सौ पचपन है, तो वो अपना आप निकाल लो, ठीक है, आराम से। तो एक्सप्लेनेशन जैसे आपको पता है यहाँ पे मैं दे दिया हूँ। बस मैंने बताया कि मांड जो रिवर है वो मैन पार्ट से निकलती है, देखिए माँ से मैन मैन, ठीक है। तो ये सबसे अच्छी बात यह है ना कि यहाँ पे मैंने एक बहुत सही वीडियो बनाया है आप लोगों के लिए, आप उसे चेक कर सकते हैं, इस तरफ आएगा वो कार्ड पे अगर आपको देखना होगा, या तो वो लास्ट में भी आप चेक कर सकते हैं। उसमें ने मैंने कुछ कुछ टेक्नोलॉजीज़ का या नॉर्मल अपने ब्रेन साइंस का यूज़ करके हम लोग कैसे याद करते हैं आंसर, ये बताया आप लोगों को। और उसमें हमारे मैंने छत्तीसगढ़ के आठ टॉपिक इंक्लूड किए हैं, जैसे राव, राव साहब वाले पांडव किसको बोलते थे, एंड आपका अमृत धारा कैसे निकलता है, हसदेव नदी कहाँ, हसदेव नदी कहाँ से निकलती है, और ऐसे करके, ठीक है। तो मनियारी जो है लोरमी पठार से हावल सागर से निकलता है, इंद्रावती मुंगेर पहाड़ से निकलता है, ओके। तो अब आते हैं छत्तीसगढ़ की सिंचाई परियोजना और क्षेत्र जो है सुमेलित नहीं है। अरपा भैंसा जल परियोजना सबको पता है बिलासपुर में है, राजीव गांधी परियोजना महासमुंद में नहीं यार शायद तक, रविशंकर बहुउद्देशीय परियोजना धमतरी में है, गंगरेल डैम, मिनी माता कोरबा, हसदेव बैंगो, सिकासर परियोजना गरियाबंद। तो ये क्या है, ये है हमारा मनियारी रिवर से निकलता है ना, तो ये आंसर गलत है। तो आंसर क्या होगा, ये खुड़िया मनियारी से निकलता है। कहाँ से निकलता है, खुड़िया मनियारी से, ठीक है। अब आते हैं छत्तीसगढ़ में सिंचाई के निम्न साधनों का अवरोही क्रम में जमाइए। ये भी आंसर मैं आपको नहीं बताने वाला भाई, देख लो, ठीक है, सिंपल सा है, देख लेना, है ना, पता है नहर के बाद ही होगा बाकी सब तो। तो अब आते हैं छत्तीसगढ़ में उत्पादित खाद्यान्न फसलें और उनकी प्रजातियां सही सुमेलित नहीं हैं। दीपिका गेहूं, राजीव लोचन धान, स्वाति अलसी, चंद्रहासिनी अरहर। तो बताइए इनमें से कैसा क्या क्या होगा, कौन सा क्या होगा, आपको पता है? नहीं पता है तो नीचे देख लीजिए। जो दीपिका है वो अलसी होगी, ठीक है, दीपिका आलसी हो गई है आजकल जब से रणवीर के साथ आई है ऐसे, ठीक है। अब और जो राजीव लोचन है वो अरहर होगा। अब स्वाति जो है वो गेहूं है और चंद्रहासिनी जो है वो धान है, ठीक है। तो दीपिका आलसी हो गई है, इतना याद कर लो बस। सो अब आते हैं राज्य का प्राचीनतम सबसे बड़ा पशु बाजार कहाँ पे आयोजित होता है? तो इतना मत पढ़ो यार, इतना बेसिकली देखो ऐसा याद करो कि जो भैंसा थान है ना, भैंस थान जो है वो आपका बिगेस्ट है, सबसे बड़ा है, और ये रायपुर में है, और रतनपुर में सबसे ओल्डेस्ट है, ठीक है, दो ही हैं, तो ऐसे याद कर लो, ठीक है। अब देखिए असत्य कथन बताओ आप कि देश में कुल वन क्षेत्र जो है वो 12.2% है वन क्षेत्र है। छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक वन जो है आरक्षित है। राज्य का सर्वाधिक वन साल वृक्ष है। छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक वन जो है वो संगनता दंतेवाड़ा और न्यूनतम जांजगीर चांपा में है, ठीक है, राइट। वन क्षेत्रफल की दृष्टि से छत्तीसगढ़ देश का पांचवा स्थान है, नहीं भाई नहीं, तीसरा है, है ना। तो ऐसे आपको अभी पाँच चार पॉइंट मिल गए छत्तीसगढ़ वन के बारे में, पांचवा ही मिल गया, है कि नहीं। अब देखते हैं राज्य के विभिन्न टैक्स, ये आपका है हमारा बजट से, ठीक है ना। तो आपको मैं जैसे प्रॉमिस किया कि मैं सब कुछ लाऊँगा तो मैं ला रहा हूँ। विभिन्न टैक्स के सूत्रों का सबसे बड़ा घटक क्या है, मैं सबसे ज़्यादा बड़ा कंपोनेंट किससे आता है हमारा टैक्स का, तो वो आता है बिक्री कर, मतलब सेल्स टैक्स, ठीक है, सेल्स टैक्स से आता है। अब आपको बाकी सब अच्छे से याद करने के लिए मैं दिखाता हूँ ये, है ना। तो ये जो है आप अभी स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, अभी आप ले लो इसका स्क्रीनशॉट। तो इसमें क्या आपको कि बिक्री कर से कितना आ रहा है, इस एक्साइज ड्यूटी से कितना आ रहा है, एंट्री टैक्स से कितना आ रहा है, ई ई वाले से साथ साथ आ रहा है, स्टैम्प ड्यूटी से भी साथ आ रहा है। तो ऐसे याद कर लो। अब आते हैं हम राज्य की अलंकरण पुरस्कारों में पंडित रविशंकर शुक्ल सम्मान किसे मिला है। तो इसको याद करने का कोई तरीका ही नहीं है, बहुत तरीका है। शुक्ल से शुक्ल जोड़ लो भाई, विनोद कुमार शुक्ल को मिला है, ठीक है। सैन मंडावी को क्या मिला है, वीर नारायण सिंह मिला है। रामफुल क्या मिला है, गुंडाधुर मिला है। शिव कुमार को, शिव कुमार तिवारी को हम लोगों ने देखा था क्या मिला था, आप लोगों को पता होना चाहिए। वैसे इसका आंसर विनोद कुमार शुक्ल है। तो अब कैसे बताऊं, जैसा कि प्रॉमिस किया गया है आपको हर दिन ये ये आएगी ताकि हर दिन आप देख, हम लोगों ने क्या देखा है अभी तक, वीर नारायण सिंह सम्मान जो है सैन कुमार मंडावी को मिला है, गुंडाधुर मिला है रामफुल टोंडर को, ठीक है। और क्या देखा था हम लोगों ने कि विनोद कुमार शुक्ल देख लिया आज, ये मिला पंडित रविशंकर शुक्ल सम्मान जो मिला है वो मिला है इनको। दाऊ मंदारा ये सम्मान मिल गया हमारे शिव कुमार को। तो हमारे पास और बचे हुए हैं अराउंड फाइव, हम देख लेंगे अगले दिन। कूल। तो guys and this is the last question, Chhattisgarh में संयुक्त उपभोक्ता मूल्य सूचकांक इकोनॉमिक सर्वे के हिसाब से कितना है? चौदह पंद्रह नहीं है, ये पंद्रह सोलह है, ठीक है, कितना है? तो सोचिए कि सीपीआई जो है, जो कंबाइंड सीपीआई इंग्लिश मीडियम वाले के लिए बोलता हूँ, वो कितना है? तो मैंने आपको कल जो है हमारे Cg P S C का जो चैनल है उसमें जो मैंने उसमें करंट अफेयर्स वीडियो में बताया था कि सिंपल से याद कर लो, 6.8 और 8.6 याद कर लो। 6.8 जो है हमारा ये एक संयुक्त, और इसको उल्टा कर दोगे तो 8.6 है हमारा ग्रामीण का, 7 है हमारा शहरी का, ठीक है, बिकॉज आपको पता है शहरी ज़्यादा होगा। तो ये आपका आ गया सीपीआई जो शहर का है, मतलब अर्बन people या शहरी का है, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जो 3.7 है, ठीक है। ग्रामीण का जो है वो है आपका 8.6 और संयुक्त जो है वो आपका 6.8। तो guys this is it and this was a 88 question, अस्सीवां क्वेश्चन था हमारा ये। एंड प्लीज़ अपना फीडबैक प्रोवाइड कीजिए, आपको कैसा लगा वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। एंड जो लास्ट 50 क्वेश्चन जो हमारे हैं उनके लिंक जो है आप 10 रुपये में पा सकते हैं। देखिए 10 रुपीज़ में आपको पहले बता चुका हूँ बिकॉज हम क्या करने वाले हैं इस पैसे से। If you still have any problem, because some of people are करेंगे कि बिजनेस है, भाई बिजनेस नहीं है, पहले बता चुका हूँ, because I am not here for money, आपका ये पैसा आपके पास ही आएगा। So don't, because and 10 rupees seriously doesn't matter man, ठीक है ना। तो आपको तो वो तो बात तो है ही नहीं। अब आप लोग के ऊपर है, अगर आप लोग को चाहिए फ्री में तो please tell let me know कि कोई कोई रीजंस होंगे तो। And you can, how can you let me know, by messaging me here, so that आपको भी अच्छा ना लगे किसी और के सामने बोलने में, मेरे को भी ना लगे, सिंपल सी बात है। तो and so guys this is for you, because आपको वीडियो फ्री मिल रहा है, आप अपने क्वेश्चंस अपने देख सकते हैं। अगर आपको P-, PDF चाहिए तो उसके लिए है ये, और पीडीएफ में मैं कोई आपको आंसर नहीं दूंगा, तो पीडीएफ में आपके लिए एक टेस्ट सीरीज हो जाएगी अच्छे से 50 क्वेश्चन की, दैट्स इट, जिससे यार हमें कुछ नहीं हुआ। और ये है क्या कि ये जो है स्टैटिक डेटा है, तो कोई भी आप कोचिंग में जाएंगे वहाँ पे भी आपको यही मिलेगा। यहाँ मैं आपको सीरीज दे रहा हूँ दस, दस रुपये में, और क्या चाहिए आपको। That's it guys, and if you want for free please ping me here, let me know your reasons, that's it. Okay, so this is it, Vivek Thakur signing off, bye bye.